इस वक्त बड़ी खबर आ रहे हैं और बड़ी खबर ये है कि भार्तिय बहिला क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप की रेस से बाहर हो चुकी है जी हां कप्तान, मिदाली राज और उनके साथ साथ जूलन गोस्वामी का ये सपना टूर गया है क्योंकि उनका ये आखरी वर्ल्ड कप था और इस आखरी वर्ल्ड कप को टीम के तमाम सगस्यों ने सोचा था कि उन्हें एक अच्छी खासी जीत के बाद विदाई दें लेकिन ये सपना अब सपना ही रह गया क्योंकि अब साथ अफरिका ने भार्तिय महिला विखेट टीम को तीन विक्टो से हरागता है इसका बस एक कारण निकल कर सामने आया और वो था आखरी ओवर का वो पांचवा बॉल जिस पर विकेट तो मिला लेकिन विकेट के साथ साथ वो बॉल नो बॉल देज़े क्योंकि कहते हैं कि नो बॉल पर विकेट अगर आपका स्टम्प पे बॉल लग जाए तो आपको नोट आउट कराण दे दिया जाता है लेकिन उसका भी एक कारण ये भी है कि तम आपको आउट दिया जाएगा जब आप रण आउट होते हैं बहराल आखरी ओवर दिप्ती शर्मा करें उस आखरी ओवर में सात रनों की दरकार लेकिन वो जो पांचमा बॉल था इस पूरे मैश में वो पांचमे बॉल रें एक तुर्म का इक्का निकला साउट अपरिका के खे में में जाकर गिला जिससे साउट अपरिका इस पूरे मैश को अपने हाथ में करें लेकिन वाली बात यह है कि आखरी ओवर में अगर कोई गेम जाता है तो वो भी बहुत ही एक खतारनात मोर पर होता है क्योंकि वो गेम 50-50 पर होता है और वो 50-50 कब 40 और 60 में आजाए किसी को अंदाजा की पह पहले भारतिया टीम ने बल्ले बाजी करते हुए साउट अफरीका के सामने एक बड़ा स्कोर रख किया थी 274 रनों का वो बड़ा स्कोर साउट अफरीका किस तरीके से पार कर पाई उसकी भी एक नजर डाल लेते हैं दरसल होता है कि 275 रन पहुँचने के लिए साउट अफरीका ने 7 विकेट खोड़िये थी अब सोचा जा सकता है कि 275 रन जीत के लिए चाहिए क्योंकि सबसे बड़ा वही टर्णिंग पॉइंट साविए बहराल अगर आज वो नो बॉल फिकेट मिल गया होता तो शायद भारतिय महिला क्रिकेट टीम वर्ड कप के समी पाईनल ने पहुँच गई लेकिन अब बात यह है कि महिला हमारे भारतिय महिला क्रिकेट टीम ने बहुत अच्छा शांदाग प्रफोर्मेंस किया बहुत अच्छा बैटिंग रहा बहुत अच्छी बिन बाजी रही लेकिन उसके बाद भी आकरी ओवर के पांचवी गेल हमेशा के दित मलाल वह जाए लाइक करें और कमेट करना ना भुलें